अंतराश्विय बगिर दिवस पर आज दिव्यांग बच्चों ने एक जागरुकता रैली निकाली इस दोराण डियम डॉक्टर दिनेश शंद्र ने कलेक्ट्रेट पहुंचने पर कॉपी पैंसल वा अन्य परस्कार दिव्यांग बच्चों को विद्रिद किये शहर के एक कानुन गोपुरा अस्तित बाबा सुन्दर सिंग बगिर विद्दाले द्वारा एक जागरुकता रैली निकाले गए इस दोराण यह रैली पानी टंकी तिराहा डियम चोरहा होते हुए कलेक्ट्रेट पहुंची डियम डॉक्टर दिनेश चन्द द्वारा सभी बच्चों को माला पहनाते हुए कौपी पैंसल समेट अन्य चीजों से पुरस्क्रित क्या गया डियम द्वारा दिव्यांग बच्चों के उत्थान के लिके हर संभव मदद करनी की भी बात कही गई डियम बच्चों द्वारा तक्ती पर स्लोगन भी लिखा गया था जिसमें बघीर है तो क्या हुआ हम भी समाच के अंक है विद्दाले के संचाली का डॉक्टर बलमीत कॉर ने बताया कि आज अंतराश्टी और बघीर दिवस पर सक्षा अधिकार रोजगार को लेकर गया रैली निकाली गई इसके लिए हम लोगों ने एक जागरूप का रैली निकाली जिससे समाज में इस अंदेश जाए कि ये बच्चे भी कुछ कर सकते हैं अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं और अपना जीवन यापन कर सकते हैं हमारे साथ बहुत से बच्चे ऐसे भी आए हुए जो इस सम तीस वर्षों से चलब वधिर दिवर्ष है और मुझे प्रसंता है कि जन्पत बहराईच में ऐसे दिज्ञांग बच्चों के उप्ठान के लिए उनकी तरक्की के लिए उनको जीवन में सम्मान जनक अस्थान दिलाय जाने के लिए बाबा सुंदर सिंग वधिर विद्याल प्रसंता का विशे है कि वरत्मान में मानिय प्रधान मंत्री जी मौदी जी और उत्तर प्रदेश के यसस्थी मुख्य मंत्री योगी जी मिलकर दिव्यांग जनों के प्रति जो को हावनाप्मक लगाओ रखते हैं और जिस प्रकार से उनकी उननती के लिए प्रयास कर रहे हैं मैं जिलाधिकारी वेराइट्स अपने समस्ता अधिकारियों की ओर से आपको आश्वस्थ करता हूं कि आपकी सिख्षा के लिए आपके विकास के लिए जो भी हम लोग कर सकत करेंगे आज के सुब अप्तर पर मैं पुन है आप सबसे उज्वल भविश्वी की कामना करते हुए आपको अशिर्वाद देता हूँ कि आप ये सश्वी वने जैहिंज जैवान